हेई असलाम लएकुम मैं यूटीब फैमली वेलकम बैक टू दानिशा व्लॉग आप सभी फिट एन फाइन होंगे सो दोस्तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी लखनाओ का व्लॉग जिसमें मम्मी पापा और अपी जीजु को एरपोर्ट भी ट्रॉप करने गई थी और देवे शरीप भी सो चले लेट्स बिकिन दी व्लॉग तो हाँ जी दोस्तों घर के सभी लोग अभी पहुँच चुके हैं बारा बंग की देवा शरीफ की दरगाह विजिट करने के लिए और हाँ जी दोस्तों मैं मम्मी के साथ लगनव नहीं गई थी क्योंकि उसी दिन अलड़ी मैं लगनव गई थी लेकिन स्कूल ट्रिप में वर्ल्ल कप मैच देखने नीदरलेंज और श्री लंका का लगनव की काना इंटरनाशनल स्टेडियम में जिसका मैंने कंप्लीट व्लॉग मेरे चैनल पर अप्लोड किया हुआ है जिस पर माशाला से काफी अच्छा रिस्पॉन्स आया है अगर आपने हमारा वो व्लॉग नहीं देखा है तो प्लीज आप जरूर वाच करें कि अच्छा झाल वो सकता है तुहां जी दोस्तों मम्मी और घर के सभी लोग दर्गाह विजिट कर चुके हैं और बस अब सब लोग निकल रहे हैं लखनाओं के लिए तुहां जी दोस्तों दर्गाह के बाहर बहुत सारी शॉप्स थी जिसमें एक शॉप्स ये भी थी जहां पर बहुत ही प्यारे प्यारे मिटिके बरतन, कप, स्पोर्ट्स वगएरा थे तुहां जी दोस्तों अभी सब लोग बारा बंकी से लखनाओं एरपोर्ट के लिए निकल चुके हैं सुहां जी दोस्तों फाइनली अभी घर के सब ही लोग लखनाओं एरपोर्ट बहुत चुके हैं और हाँ जी दोस्तों यहाँ पर हुआ यह था कि भाई साब के चेक इन का टाइम होने वाला था सुबस अम्मी और घर के सब ही लोग काफी जल्दी जल्दी जा रहे थे कहीं लेट ना हो जाए हुआ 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 है हुआ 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 है तो हाँ जी दोस्तों भाई साब तो रेडी हो गए हैं अपनी डेस्टिनेशन पर जाने के लिए इन्हें तो साल दोसाल की फुर्सत चलिए भाई हम भी यहां से निकलते हैं हुआ हुआ है तो हाँ जी दोस्तों हमारा आज का व्लॉग यही पर एंड होता है और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल भी सब्सक्राइब कर दें और अब मैं आप लोगों से हमारे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हूँ सो तिल देन बबबाए अल्ला आपीस अपना ख्याल रखें